भारत बनाम आस्टेलिया तीसरा ODI पहले दो जीत के सीरीज पे कबजा जमा चुकी है इस बार ये ODI भी जीत की क्लीन स्विप की भी तैयारी है स्वागत आप सभी का हमारे यूटुब चैनल पे अगर आप सब हमारे यूटुब चैनल में ने हैं तो प्लीज हमारे यूटुब चैनल को सबस्क्राइब करें और बिल आइकन के घंटी को प्लीज दबा दे ताकि जो भी नए वीडियोस आएं आप सब तक सबसे पहले पहुँझे और ड्रीम लेविन की टीम अगर आप चाहते तो प्लीज हमारे टेलिग्राम चैनल पे जाएं टॉस के जस्ट एक मिनट के बाद ही आपको पूरी तरीके से टीम मिलती है तो चलिए बात करते हैं इस मैच की इस मैच में क्या होने वाला है किस अंदाज में खेलने वाली है आस्टेलिया आस्टेलिया पूरी तरीके से फुल स्टेंथ टीम उतारने वाली है जो की वर्ल्ड कप में आपको दिखेगी पॉसिबिलिटी है इसी टीम के साथ क्योंकि आस्टेलिया लगातार छे ओडियाई अब तक नहीं हारी है अगर पिछले दस सालों के इतिहास में देखा जाये तो और जो इस शाल चल रहा है लगातार छे ओडियाई अहार ना कि ऑस्टेलिया इतनी बड़ी ओडियाई टीम पहले साथ अफरिका से हरती है फिर आप देखेंग इंडिया से लगतार दो ओडियाई हार जाती है तो कहीं ना कहीं ये सवाल है कहीं ना कहीं नीशान avatar भी रहे गै़ कि किस अंदाज में आज आश्टरीलिया खेलने वाली है। पहले बात करेंगे कि टीम इंडिया की अंदाज में आज प्लेइंग के लिए बनतारती है क्योंकि टीम इंडिया की दिल और धड़कन एक सांथ वापस आ चुके हैं रोहित सर्मा और विराट कोली तो यह जब वापस आते हैं तो टीम जो मजबूत थी वह अब स्ट्रॉंग और मोर्दन स्ट्रॉंग बन जाती है तो यह सबसे पहली अच्छी चीज रहेगी कि वापस आये हैं तो कफ्तानी का भार ऑब्वियसली रोहित मैं सर्मा जो अल्टाइंग कैप्टेन है भी रोहित मैं सर्मा इशान किशन सुबमंगिल इस मैच में अबलेबल नहीं है इस सी करते हैं और अगर यहां से सुबमंगिल 25 रंट बना जाते ना तो सबसे तेज नंबर वन ओडियाई रैंकिंग पर पहुंचने वाले पहले भारती या नहीं पहले विस्ट के बल्लेबाज हो जाते हैं मतलब समझ से पर है यार मुझे तो अभी तक समझने आई कि ऐसा क्यों मैच में हमने देखा था और उसके बाद आपको दिखेंगे केल राहूल या फिर सिरय सेयर और उसके बार नमर पांच पर केल राहूल सुए कुमार यादब रवी चंद रन अश्विन रविन रिजाडेजा कुल्दीप यादब जस्ट्री दूम्रा और मुहम्मद सिराज इ या फिर मुहम्मद सामी हर किसी के पास अबिलिटी से पांच-पांच विकेट ले नहीं की तीन तीन करके लेना यार मुझे मतलब अल आउट हो जाएगी अगर इन तीनों का अपना रिदम में रहा तो और जिस अंदाज में पिछले कुछ मैचिस में दिखाया है चाहे वो चाहे वो सिराज चाहे वो महमद सामी चस्ट आउट स्टैंडिंग फॉर्म में तो मेरे हिसाब से तो अच्छा करेगी उसके बाद अगर आप ऑस्ट्रीलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रीलिया ठीक नहीं है मतलब इनका कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है कभी कभी कोई बल् अच्छे गेन बाज है उस प्रेशर को कप्तानी में मेरे हिसाब से तो अभी भी इस्ट्रीन स्मित इस बहतर कप्तान में आज तक नहीं देखा है रिकी पॉंटिंग के बाद मेरे हिसाब से लगता है खेर इस मैच में आपस आएंगे पैट कमिंस कप्तानी करेंगे डेविट वार्नर मिचल मार्स ओपन करने वाले हैं यहाँ थोड़ा सा समस्या है ऑस्ट्रिलिया का मिच मार्स के साथ डेविट वार्नर की कॉंबिनिशन जो देखेंगे न उतनी अच्छी नहीं जितनी अच् अच्छी आप देखेंगे कि ट्रैविस हेड के साथ दिखती है यह सवाल तो रहेगा कि एरन फिंच के साथ राइट हैंड डेट हैंड कॉंबिनिशन था तो एरन फिंच एक अलग लेविल के थे वो प्रोपर बैट्समेन थे मगर मिच मार्स एक बैटिंग ऑल राउंडर कह रहे हैं तो उनके साथ आपन करने वाले हैं स्ट्वेन स्मित मार्शन लाबूशन अभी तक वेल कप का हिस्सा नहीं है मगर 28 तारिक से पहले ऐसी खबर आ रही है कि मार्शन लाबूशन को अट किया जा सकते कुई 28 तारिक से पहले तक आपको अगर कुछ भी चेंजिस खर तो वो आप कर सकते है उसको ग्लैन मैक्सवल ये इस टीम का X Factor है इनका बल्ला जिस दिन बोलेगा न वो सामने चाहे वो कोई भी गेंदबाज हो ये अपने दिन पे छके जोके के बारिश कर देगा ये ऐसी अबिलिटी इसके पास है उसके बाद अगर आप बात करेंगे कि ज एक्सवल खेले मैक्सी मैक्सी मज़ा था मुझे देखने मुझे काफी इंट्रेस्टिंग प्लियर रही हो और उसके बाद जॉस इंगलेस ये भी उपरता हुआ सितारा विकेट कीपर कैमरें ग्रीन पिछला मैच में शतक शतक लगा था मगर वो शतक गेंदबाजी करते वे एक सुरण दियते हैं उससे भी अधिक उसके बाद मारको स्टाइनिस पैक कमिंस मिचल स्टाक क्यों आपसे हुई है तेज गेंदबाजों का बोल बाला इस फिच पे रहने वाला है एडम जामपा एडम जामपा कल के मुकाबले में आप देखेंगे ना तो आखरी की और में विकेट मिला था और मैंने कहा था कि एडम जामपा एक मातर ऐसे गेंदबाज हैं सेनवान के बाद दूसरे गेंदबाज हैं जो विकेटलेस नहीं गया इंडिया खिलाब चावो मतलब किसी फॉर्माट वो विकेटलेस नहीं जाते वो काफी कम मरतबा देखा गया है अब प मैच जीतने किस अंदाज में इंडाजी और शोमाल कहा है इस तो काफी सवाल कि आपने मतलब कर के रहेंगे दस मैचों के मुकाबले के बात करेंगे 6 जीती है इंडिया चार जीती है उस्ट्रेलिया इस पिछ की अगर हम बात करें पिछ बिलकुल स्पिन के लिए मदद उतनी नहीं रही कि यतना पिछले मैच में हमने देखा था फास्ट बॉलिंग के लिए पिछ जवर्दस्त है अगर मतलब बुम्रा अलग है यार बुम्रा की कोई तोड़ नहीं है नमबर वन भले सी राज है मगर बुम्रा वन अफ माई फैबरेट मेरा क्या दुनिए के फैबरेट है कि यार वो जैसे उससे ज्यादा बहतर यॉरकर मलिंगा के बाद वो सबसे बहतर यॉरकर मस्टर है मेरे ह करेंगे और बल्ले बाजी ही करना चाहेंगे टॉस जीत के मेरे हिसाब से अब ऑस्ट्रेलिया के तरब से एस्टेन स्मित का मतलब शतक का इंतेजार शतक तक पहुंचने की कोशिश रहेगी क्योंकि वह आज तक कभी भी विदाउट शतक भी नहीं लोटे हैं किसी भी दोरे से पिछला दोनों मैंच flop इस मैंच में साइड हो सकते हैं मिचल स्टाक क्यों औप्शी हुई है कमसे कम दो या तीन our iards की हाभने मैं को साइद अ propose और शवाल है मगर विराट क्यों सब्सक्राइब करएं क्यूंकि हर रोज वीडियों साने वाली concrete तो आप सब भी अपना ख्याल रखें और तब तक करे अलविदा थैंक यू सो मच गाइस पर वाचिंग इस फेडियो